नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं Indian job update में। ग्रेजुएशन कंप्लीट किए हो, IT jobs, private jobs, government jobs के डेली अपडेट यहां पे आपको मिलेगा। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको daily job update यहीं पे आप मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों जो आज का job update है वो THDC के तरफ से निकला है। ठीक है दोस्तों, ये आईटीआई ट्रेड अप्रेंटिसशिप के लिए निकल रहा है पोस्ट। ठीक है दोस्तों, कौन-कौन से ब्रांच के बच्चे इसमें डाल सकते हैं, मतलब क्या-क्या पोजीशन के लिए आप लोग डाल सकते हैं। तो अगर आपने computer operator and programming assistant के लिए जॉब के लिए चाहते हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं। अगर आप स्टेनोग्राफ के लिए चाहते हैं तब भी आप भर सकते हैं। अगर आप ड्रॉट्समैन के लिए चाहते हैं तब भी आप भर सकते हैं। अगर आप फिटर के लिए चाहते हैं तब भी आप भर सकते हैं। अगर आप इलेक्ट्रिशियन के लिए चाहते हैं तब भी आप भर सकते हैं। और इसके साथ अगर आप इलेक्ट्रोमशीन्स एंड मैकेनिक में डालना चाहते हैं तभी भी आप इस जॉब को भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग का जो एज लिमिट होगा वो अठारह साल से लेके तीस साल तक आप लोग का एज लिमिट होगा। और जो आप लोग को सैलरी और स्टाइपेंड जो भी आप लोग बोलते हैं वो आप लोग को मिलेगा गवर्नमेंट के लॉ के हिसाब से ही। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग को मतलब कौन-कौन से ईयर के बच्चे इसमें जॉब डाल सकते हैं, तो आप लोग के जो 2016 एजुकेशनल क्वालिफिकेशन पास आउट किए हैं बच्चे, और जो लोग 2017 में किए हैं और नहीं तो 2018 में किए हैं, नहीं तो 2019 में किए हैं, उन लोग इस जॉब को भर सकते हैं। नहीं तो 2020 में तो उन लोग इस जॉब को भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और जो सिलेक्शन प्रोसेस प्रोसीजर होगा वो बहुत ईजी है दोस्तों। आप लोग अपना अपना सारा डॉक्यूमेंट उन लोग के एड्रेस में भेजना है, और मैं एड्रेस आप लोग इस बता देता हूँ। आप लोग को senior personnel officer THDC India limited, Bhagirath Bhawan, bypass road, Rishikesh two four nine two zero one में भेजना है। ठीक है दोस्तों, तो उसके बाद उन लोग आप लोग का सर्टिफिकेट कुछ आप लोग का सब सर्टिफिकेट चेक कर आप लोग को सिलेक्शन करेंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब
कर दीजिए। जय हिंद, जय।